हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, रिवाइज रिजल्ट पर रेल मंत्री का आया कड़वा बयान, नहीं आएगा रिवाइज रिजल्ट। क्या ऐसा हुआ है फ्रेंड्स? आप लोगों ने कोई बयान सुना है रेल मंत्री का कि रेल मंत्री ने डायरेक्टली ऐसा कहा हो कि नहीं आएगा कोई रिवाइज रिजल्ट? ठीक है, अगर मान लेते हैं कहा भी हो तो उनका तो काम है कहना, उनका काम है अपना बचाव करना, क्योंकि रिज़ल्ट उन्हीं के डिपार्टमेंट ने दिया है और अगर रिज़ल्ट रिवाइज़ होगा तो उन्हीं का इंसल्ट होगा, ये बात मालूम है। ठीक है, लेकिन ऐसे न्यूज़ वायरल किए जा रहे हैं कि रिवाइज रिजल्ट पर रेल मंत्री का आया कड़वा बयान, नहीं आएगा रिवाइज रिजल्ट। मैं तो अभी तक ऐसा कोई बयान सुना नहीं हूँ, अगर आप लोग सुने हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि हाँ ऐसा कोई बयान आया भी है। लेकिन मैं बता दूँ, अगर ऐसा बयान आया भी है तो भी इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है रिजल्ट के रिवीजन पर। ठीक है, ये सब कुछ आपके एफर्ट पर डिपेंड करता है, आपके प्रयासों पर डिपेंड करता है कि रिजल्ट रिवाइज होगा कि नहीं होगा। मैं आप लोग से शुरू से कह रहा हूँ कि आप लोग फिजिकल प्रोटेस्ट पर ध्यान दें, न कि ट्विटर कैंपेन पे। आज देखिए, आज कोई फिजिकल प्रोटेस्ट नहीं हुआ, आज केवल ट्विटर कैंपेन चला, कहीं कुछ रिजल्ट आपको मिला? कुछ नहीं मिला। दो दिन फिजिकल प्रोटेस्ट हुआ था स्टार्टिंग में, लेकिन फिर क्या हुआ, मैक्सिमम यूट्यूबर्स, कोर्स बेचने वाले टीचर्स क्या किए, सबको ट्विटर कैंपेन की ओर ढकेल दिए, फिजिकल प्रोटेस्ट भूल ही गए। और हुआ क्या, रिजल्ट सामने है। आज तो शायद वो ट्रेंडिंग पे भी नहीं गया होगा, क्योंकि कब तक कोई ट्विटर ट्विटर खेलेगा, जो ट्विटर मतलब जो ट्वीट करता है वो भी थक चुका होगा। मैं पिछले एक साल से लगातार देख रहा हूँ, केवल ट्विटर, केवल ट्विटर, केवल ट्विटर। हद होता है किसी भी चीज़ का भाई। सच में अगर अपनी हक की लड़ाई आप लोग लड़ रहे हो तो रोड पे निकलो, अपनी डिमांड पूरी करवाओ गवर्नमेंट से। ठीक है, मैं कितना आप लोग को एग्जाम्पल दूँ, अगर अदर डिपार्टमेंट्स में कहीं कुछ होता है, अदर ऑर्गेनाइजेशन में, अदर कमीशन में, तो कैंडिडेट्स रोड पे निकलते हैं। ये रेलवे के कैंडिडेट्स की तरह ऐसा नहीं करते, ट्विटर ट्विटर खेलते हैं। कोई यूट्यूबर बोल दिया कि हम ट्विटर कैंपेन चलाएंगे तो इससे रिजल्ट आ जाएगा, इससे एग्जाम डेट आ जाएगा, इससे रिजल्ट रिवाइज हो जाएगा, पता नहीं क्या क्या बला बला कुछ भी बोल देते हैं सब। ठीक है, तो कब तक आप लोग ट्विटर के भरोसे बैठे रहोगे? मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि अगर आप लोग ट्विटर कैंपेन चला रहे हो तो चलाओ, लेकिन इसे प्लस में रखो, केवल इसी के भरोसे मत रहो। अगर केवल इसी के भरोसे रहोगे तो कभी कुछ कर नहीं पाओगे, मैं बता दे रहा हूँ। इधर जितने एग्जाम्स पोस्टपोन हुए हैं, चाहे हम U P P S C mains की बात करें, चाहे U P triple S C के जो एग्जाम्स पोस्टपोन हुए हैं या फिर अदर एग्जाम्स, वो ट्विटर कैंपेन से पोस्टपोन नहीं हुए हैं। कैंडिडेट्स ने डायरेक्टली खुद मेल किया है, लेटर भेजा है, खुद पर्सनली जाके कैंडिडेट्स मिले हैं, तब जा करके वो सब एग्जाम्स पोस्टपोन हुए हैं। क्योंकि गवर्नमेंट वहाँ भी नहीं चाहती थी एग्जाम पोस्टपोन हो, क्योंकि आपको मालूम है यूपी में इलेक्शन होने वाला है। अगर सभी एग्जाम्स पोस्टपोन होंगे तो गवर्नमेंट के वोट में प्रॉब्लम हो सकता है, रूलिंग पार्टी के वोट में प्रॉब्लम हो सकता है। यही कारण है कि गवर्नमेंट अभी तक यूपी टेट पे डिसीजन नहीं ले पाई है, जबकि लगातार अधिकारी भी परेशान हैं कि इलेक्शन भी होने वाला है, कोविड भी है, अचानक कोविड यूपी में बढ़ गया है कल, ठीक है, अधिकारी भी परेशान है और कैंडिडेट्स तो लगातार डिमांड कर ही रहे हैं। ठीक है, और वो लोग भी अब अपनी बातें बदल दिए हैं जो लोग N T P C C B T two या फिर group d exam को लेकर के बोल रहे थे कि अगर इलेक्शन होगा तो एग्ज़ाम क्यों नहीं। ठीक है, मैं यूट्यूबर्स कैंडिडेट्स बात नहीं कर रहा हूँ, कैंडिडेट्स बात वो इसे छोट दिमाग नहीं होता नाइन्टी परसेंट कैंडिडेट्स पास, यही कारण दस परसेंट के सिलेक्शन पाते हैं। ठीक है, मैं यूट्यूबर्स की बात कर रहा हूँ जिनके कहने में आप लोग गुमराह हो रहे थे। वो जो बोल रहे थे पहले अगर इलेक्शन होगा तो एग्जाम क्यों नहीं होगा, जब हंड्रेड परसेंट इलेक्शन होगा तो हंड्रेड परसेंट एग्जाम भी होगा। आज पता चला है वो बोल रहे हैं कि इलेक्शन की वजह से एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है, लेकिन कोविड का रीज़न नहीं दिख रहा है। ठीक है, अब इससे पहले क्या था कि कोविड भी नहीं दिख रहा था और इलेक्शन हो रहा है तो एग्ज़ाम जरूर होगा, ऐसा बोला जा रहा था किसी यूट्यूबर के द्वारा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मैं किस यूट्यूबर को यहाँ इंडिकेट कर रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि मुझे आप ही लोगों के माध्यम से पता चला है कोई यूट्यूबर था जो पहले बोल रहा था लगातार कि जब एग्ज़ाम सॉरी जब इलेक्शन हो रहा है तो एग्ज़ाम क्यों नहीं। बंदा वो खुद इलिटरेट है, आप लोग को भी इलिटरेट बनाना चाह रहा है। मैं आप लोग से बार बार कह रहा हूँ कि इलेक्शन से किसी भी एग्ज़ाम को कंपेयर नहीं कर सकते हो। इलेक्शन का एक टाइम पीरियड होता है, एक फिक्स <coughs> एक फिक्स उनका टाइम पीरियड होता है, एक रूल होता है कि हर पाँच साल पे इलेक्शन होता ही होता है। ठीक है, अभी बहुत से लोग आई बी पी एस के एग्जाम से कंपेरिजन कर रहे हैं, एस एस सी के एग्जाम से कंपेरिजन कर रहे हैं। इन्हें ये नहीं मालूम है कि एसएससी का एक अपना फिक्स कैलेंडर होता है, अगर पिछला एग्जाम नहीं करा पाएंगे तो जो अगला कैलेंडर रिलीज कर चुके हैं वो कैसे होगा फिर। ठीक है, आई बी पी एस का भी सेम यही सिचुएशन है। मैं कॉल रिकॉर्डिंग भी आपको सुना सकता हूँ आई बी पी एस ने क्या बोला है। आई बी पी एस ने यही बोला है कि ऑलरेडी हमारा प्रीलिम्स भी पोस्टपोन हुआ था कोविड के ही वजह से। अब मेंस के टाइम अगर हम पोस्टपोन करते हैं तो अब ऑलरेडी और देर हो चुका है, हम और देर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली जो आई बी पी एस के मेंस होते हैं चाहे पी ओ या क्लर्क के, वो नवंबर दिसंबर में हो जाते हैं और यहाँ पे ऑलरेडी जनवरी आ चुका है। अब अगर इससे अधिक और पोस्टपोन करते हैं तो फिर हमारा नेक्स्ट ईयर का कैलेंडर बिगड़ जाएगा, जो ऐसा होता नहीं है और ऐसा होना पॉसिबल नहीं है। इसलिए जो लोग आई बी पी एस से कंपेयर कर रहे हैं वो भूल जाए कि आई बी पी एस से रेलवे को हम कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि आई बी पी एस कैलेंडर पर वर्क करता है, एस एस सी कैलेंडर पर वर्क करता है, बट रेलवे का कोई कैलेंडर नहीं होता है। रेलवे का नोटिफिकेशन अगर दो हज़ार अठारह में आया है, ठीक है, तो एग्जाम दो हज़ार पच्चीस में भी हो सकता है, उसका कोई रूल नहीं है, कोई बाउंडेशन नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ रेलवे को किसी अदर एग्जाम से कंपेयर नहीं कर सकते हैं अगर कोई स्ट्रिक्टली एग्जाम कराने जा रहा है तो, वो भी अभी कराने जा रहा हुआ नहीं है। अगर वो लोग भी सिचुएशन से अचानक हार मान गए, कहीं एक्स्ट्रा लॉकडाउन वगैरह लग गया, तो उन लोगों को भी पोस्टपोन करना पड़ सकता है। बट रेलवे के नोटिस में आप लोगों ने देखा होगा, जो group D exam date notice ही आया था, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि हम वहाँ पे सिचुएशन को रिव्यू करेंगे, गवर्नमेंट के गाइडलाइन को देखेंगे कि अगर गाइडलाइन रहेगा एग्जाम कराने लायक, सिचुएशन रहेगा एग्जाम कराने लायक, तो हम एग्जाम करा पाएंगे। यानी कि डेट तो दिए हैं, बट डेट के नीचे एक लाइन वो ब्लैक में लिख दिए डार्क करके कि ये सब कुछ डिपेंड करता है सिचुएशन पे, और वही चीज़ प्रेजेंट में भी अधिकारियों के माध्यम से बताए जा रहे हैं। वैसे मैं बताऊंगा उस पर, बहुत से लोग देखिए अभी भी यही क्वेश्चन पूछते हैं कि पोस्टपोन होगा नहीं पोस्ट भैया कितनी बार बताऊँ पोस्टपोन होगा, अभी मैं रीज़न भी दूंगा कैसे, और नए रीज़न मैं आपको दूंगा, ठीक है। मैं उन लोगों की तरह नहीं कि अपनी बात से बदल बदल जाऊँ, मतलब पलट जाऊँ। जैसे बहुत से लोग बोल रहे थे ना कि इलेक्शन होगा तो एग्जाम क्यों नहीं, ये होगा तो वो क्यों नहीं, तो ऐसा मैं नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। मुझे नॉलेज है कहाँ क्या होता है। इलेक्शन को आप कभी भी नहीं रोक सकते हैं, इलेक्शन आपका इलेक्शन कमीशन कराता है, गवर्नमेंट नहीं कराती है, क्योंकि गवर्नमेंट खुद इलेक्शन कमीशन के भरोसे है। और जो एग्ज़ाम होता है वो गवर्नमेंट के अंडर में, इलेक्शन कमीशन के अंडर में नहीं है। तो आप थोड़ा सा कंपेरिजन करें तो करो तो सोच समझ के करो, लॉजिकली करो, प्रैक्टिकली करो कि समझ में क्या कंपेरिजन कर रहे हो, कहाँ कंपेरिजन कर रहे हो। अभी गवर्नमेंट यूपी टेट के पीछे इतना पड़ी हुई है कि हर हाल में वो कराना ही चाहती है और कैंडिडेट्स एकदम हर हाल में चाहते हैं पोस्टपोन हो ही जाए। तो देखिए आज रात तक कुछ कंफर्मेशन उस पर आ सकता है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा कि एग्ज़ाम अपने टाइम पर होगा, उसके बारे में मैं <laughs> कंफर्मेशन आपको नहीं दे सकता हूँ। लेकिन जो रेलवे के एग्जाम्स हैं वो तो कंफर्मली पोस्टपोन हो ही चुके हैं। मैं कितने बार एक ही बात बताऊंगा, फिर भी आप लोग पूछते हो और कुछ लोग कमेंट करते हैं कौन तुमसे पूछ रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। भैया जब वीडियो देखोगे तब तो जानोगे कौन कौन कमेंट कर रहा है, कौन पूछ रहा है। बिना वीडियो देखे फालतू कमेंट करने लगते हो, ठीक है। तो एग्जाम पोस्टपोन में वीडियो नेक्स्ट ला दूंगा इसके बाद, अभी वो अलग मैटर है। अभी हम बात करते हैं इस रिवीजन के, रिजल्ट के रिवीजन पे <coughs> ये होगा कि नहीं होगा। तो फ्रेंड्स डेफिनेटली होगा अगर आप फिजिकल प्रोटेस्ट पे फोकस करते हैं तो। अगर केवल ट्विटर कैंपेन के भरोसे रहेंगे तो इसे यूट्यूबर्स की कमाई होगी, आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। आप भूल जाइए कि फिर ऐसे रिजल्ट आपका रिवाइज होगा, और जब रिजल्ट रिवाइज नहीं होगा तो ये लोग क्या करेंगे, जल्दबाजी में सी बी टी टू भी कराने का प्रयास करेंगे और हो सकता है अपने फिक्स डेट पे करा दे किसी भी तरीके से, ठीक है, डू और डाई करके, क्योंकि ये लोग जान रहे हैं कि अगर लेट होगा तो फिर कोर्ट केस वगैरह हो सकता है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोग से शुरू से कह रहा हूँ, आप लोगों को कोर्ट केस के चक्कर में नहीं फंसना है और ना ही ट्विटर कैंपेन के चक्कर में फंसना है। आप लोग को जो करना है फिजिकल प्रोटेस्ट करना है, ईमेल वगैरह से करना है, लेटर वगैरह से करना है, फिजिकली मिल के करना है। अदरवाइज आप लोग भूल जाइए कोई रिजल्ट रिवाइज होगा। अभी तो चांसेस पूरा हंड्रेड परसेंट है, अगर आप लोग सही तरीके से अपनी डिमांड रखते हो तो डिमांड पूरी होगी, लेकिन अगर आप लोग ऐसे केवल ट्विटर के भरोसे बैठे रहोगे तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला है, आपका कोई रिजल्ट रिवाइज नहीं होने वाला है। मैं आपसे यही कहूँगा, मैं थोड़ा कड़वा बोलता हूँ बट सच बोलता हूँ, सिंपल सी बात यही है। मैं फालतू आप लोग को बहला फुसला नहीं सकता हूँ कि आप ट्विटर करो, घर में रिलेटेड रहो, ये करो वो करो, तो ऐसे कुछ होने वाला नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये बात भी आपको क्लियर हो गई होगी। और जो बात एग्जाम डेट को लेकर के है, मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि एग्जाम पोस्टपोन होगा कि नहीं होगा, होगा तो क्यों होगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।